हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं जो है Bihar combined entrance competitive examination board की तरफ से जो है एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें जो है आप देख सकते हैं यानी कि जो है अंडर ग्रेजुएट मेडिकल एडमिशन यानी कि आयुष का जो है एडमिशन यानी कि काउंसलिंग डेट निकाला गया। तो आप सभी जो है देख लीजिए, जो आप अगर इस डेट में जो है आप काउंसलिंग के लिए अप्लाई किए थे तो आपका जो है रोल नंबर आया या नहीं आया, ये सारा चीज़ देख लीजिए इस वीडियो में, जिससे कि आपको पता चल जाए कि आपका काउंसलिंग डेट कब है और कौन से कैटेगरी से आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है और उस कैटेगरी के अनुसार अपने डेट पर जो है उपस्थित होना है काउंसलिंग सेंटर पे। तो चलिए देखते हैं नोटिफिकेशन को। तो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं under graduate medical admission counselling, ठीक है, U G M S A S C दो हज़ार बाईस। तो ये जो है नीट बेस पे जो है आपका एडमिशन होने वाला है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मॉपअप काउंसलिंग के लिए जो है कार्यक्रम ये जो है आवश्यक सूचना जारी किया गया है। तो आप सभी इम्पोर्टेंट चीज़ जो है देख लीजिए सबसे पहले। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए मॉपअप काउंसलिंग के लिए जो है निजी अभ्यर्थियों ने दिनांक दस दो दो हज़ार तेईस से दिनांक जो है आपका चौदह दो दो हज़ार तेईस तक जो है अवधि में पूर्ण रूप से, ठीक है, ऑनलाइन अप्लाई भरा है, यानी कि जो है फिर से आप जो है अप्लाई किए हैं तो उनके लिए जो है ये मौका दिया गया है, ठीक है। और ये मौका दिया गया है और आपको जो है काउंसलिंग कहाँ होगा ऑफलाइन, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कार्यालय दिया गया है आई ए एस संघ भवन जो है पटना, ये हवाई अड्डा के जस्ट पीछे में है, ठीक है, यानी कि हवाई अड्डा के निकट और चिड़ियाघर के जो है जस्ट पीछे में है। तो इस चीज़ का जो है आप सभी ध्यान रखिएगा, यानी कि चिड़ियाघर के पीछे आपको जाना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने रो वाइज जो है आपका यहाँ पर जो है अंकित है रोल नंबर, तो आपका जो भी कैटेगरी से आते हैं तो ये कार्यक्रम आपको देखना होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इधर दिया गया है डेट, ठीक है, यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं डेट और टाइमिंग भी दिया गया है। यहाँ पर जो है दस ए एम से स्टार्ट है और यहाँ पर जो है आप कैटेगरी देख सकते हैं। तो कैटेगरी आप अपने अनुसार जो है देख लीजिएगा, जो जिस भी कैटेगरी से आप आते हैं। तो, तो सबसे पहले आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं सत्रह तारीख का जो है कार्यक्रम रखा गया है, यह जो है you are category का है, ठीक है। उसके बाद अठारह को भी जो है you are category का है। आप अपना रोल नंबर ज़रूर एक बार चेक कर लीजिएगा, हो सकता है आपका दो बार भी रोल नंबर शो हो। तो सबसे पहले आप जो है कोशिश कीजिएगा जो you are category से जाने का, ठीक है। उसके बाद अगर सीट वैकेंट रह जाता है तो आपको जो है कैटेगरी के अनुसार बुलाया जाता है। तो इस चीज़ को जो है आप सभी ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर जो है एसटी कैटेगरी का जो है एक कैंडिडेट है। उसके बाद एससी कैटेगरी के देख सकते हैं यहाँ पर जो है अठारह तारीख को ही काउंसलिंग होगा।
ठीक है। तो वहाँ पर जो है अनाउंसमेंट किया जाता है, तो वहाँ पर दो तरीके से अनाउंसमेंट किया जाता है। यूआर कैटेगरी के हिसाब से भी अनाउंसमेंट किया जाता है, जो कैंडिडेट उपस्थित रहते हैं उनका जो है काउंसलिंग होता है। और डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगने वाला है तो ये भी आप सभी देख लीजिए। और उसके बाद जो है यहाँ पर आरसीजी और ईडब्ल्यूएस जो भी कैंडिडेट होंगे अपना जो है सभी प्रमाण पत्र जो है लेकर के उपस्थित हो जाएंगे काउंसलिंग सेंटर पर। उसके बाद जो है हम डॉक्यूमेंट की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ओरिजिनल एडमिट कार्ड आपका जो है नीट का होना चाहिए। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपका स्कोर कार्ड होना चाहिए ओरिजिनल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं पासिंग मार्कशीट और एडमिट कार्ड यानी कि जो है मैट्रिक का होना चाहिए। उसके बाद इंटर का सभी प्रमाण पत्र होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं रेसिडेंटियल सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट तो अनिवार्य रूप से आप सभी के पास होना ही चाहिए। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सिक्स फोटोग्राफ आपका होना चाहिए, ठीक है, जो कि आपके एडमिट कार्ड पे अंकित है। और जो है पार्ट ए और पार्ट बी फॉर्म, जब आप फॉर्म अप्लाई किए थे तो उस समय जो प्रिंट आउट निकाले थे वो होना अनिवार्य है। उसके बाद आप जांच पर्ची जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर से जो है इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और दो कॉपी इसको निकालिएगा। यहाँ पर बायोमेट्रिक दिया गया है आइडेंटिफिकेशन, तो इस फॉर्म को जो है आप अपने स्वयं जो है आप भर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेसिक डिटेल रहता है, आप सभी देख के आसानी से भर सकते हैं। उसके बाद जो है रैंक कार्ड आपके पास होगा ही, आधार कार्ड होगा ही, और जो भी कैटेगरी से आते हैं आप E W S D Q quota से, तो उसका भी जो है प्रमाण पत्र आपके पास होना अनिवार्य है। और एक चीज़ मेंशन यहाँ पर किया गया है, आप जो है फीस की बात करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो दिया गया है, प्रत्येक अभ्यर्थी जो निजी आयुष संस्थानों में जो है नामांकन लेना चाहते हैं तो वे अपने निर्धारित काउंसलिंग तिथि को सभी वांछित मूल प्रमाण पत्र के साथ जो है कंट्रोलर आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑफ एग्जामिनेशन BCEC बोर्ड आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद जो है पटना के नाम से यहाँ पर पचास हज़ार का जो है बैंक ड्राफ्ट साथ में लाएं। तो आप इस चीज़ का जो है ध्यान रखिएगा, बैंक ड्राफ्ट भी होना चाहिए। होता है कभी-कभी जो है आपका कैश पर भी जो है एडमिशन हो जाता है, तो इस चीज़ को जो है आप अपना ध्यान रखेंगे, ठीक है। और सभी जानकारी जो है आप पता कर लेंगे, आप अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह करवा लेंगे, उसके बाद ये सारा प्रोसेस आप कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि पहले आप अगर पचास हज़ार का जो है बैंक ड्राफ्ट ले जाते हैं तो हो सकता है आपका ना हो, तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इस चीज़ को जो है आप सभी ध्यान में रखेंगे। तो आशा है कि आप सभी को कोई जानकारी अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ हो सके तो शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि उन्हें भी पता चल जाए और वो भी एडमिशन अपना ले सकें, ठीक है। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को।